दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। इंसुलिन हार्मोन के बारे में पूरी जानकारी आज मैं आप लोगों को दूंगा और आप लोगों के लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप लोगों का मोटापा, ओबेसिटी, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम और बहुत सारे factor, type 1 diabetes, type 2 diabetes या आप लोगों का जो इम्यून सिस्टम है वो कैसे काम कर रहा है, आप लोग ऊर्जावान है या नहीं है, वो सारा डिपेंड करता है इस हार्मोन पर जिसका नाम इंसुलिन है। मेडिकल साइंस ने कुछ तरक्की की है और उन्होंने इस इंसुलिन हार्मोन के बारे में कुछ बातें हम लोगों को पहुंचाई हैं जो आप लोगों को जानना जरूरी है। इंसुलिन हार्मोन शरीर के अंदर pancreas नामक ग्रंथि से निकलने वाले केमिकल रसायन को कहा जाता है। इस हार्मोन के संतुलन में रहने से आपका शरीर एक्टिव रहता है, आप ऊर्जावान रहते हैं। हमारे शरीर को ऊर्जावान बनाए रखने के लिए शुगर की जरूरत होती है, लेकिन शुगर कभी भी डायरेक्ट हमारे ऑर्गन्स तक नहीं पहुंच पाती। इसके लिए हमें इस हार्मोन की जरूरत होती है, इंसुलिन की। यही इंसुलिन हार्मोन होता है जो आप लोगों की शुगर को आप लोगों के अंगों तक पहुंचाता है और आप लोगों के अंग जो है वो ऊर्जावान रहते हैं। यह हार्मोन हमारी कोशिकाओं के लिए चाबी का काम करता है। जब भी आप खाना खाते हैं तो pancreas में उपस्थित बीटा कोशिकाएं सिग्नल देती हैं कि इंसुलिन रक्त में छोड़ा जाए, यानी कि बीटा कोशिकाएं। अब बात करते हैं बीटा कोशिकाओं की। pancreas में उपस्थित Beta Cells जो होती हैं सिग्नल देती हैं। जैसे ही आप लोग खाना खाते हैं तो Beta Cells pancreas को सिग्नल देती हैं कि अब इंसुलिन छोड़ दिया जाए, ताकि इंसुलिन के जरिए आप लोगों का खाया हुआ खाना अंगों तक पहुंचाया जा सके। लेकिन यदि बीटा कोशिकाएं एक्टिव नहीं रही या किसी कारण से खराब हो गई तो pancreas को कभी सिग्नल नहीं मिल पाएगा और pancreas कभी भी इंसुलिन नहीं निकालेगा, जिसकी वजह से आप लोगों के अंगों तक शुगर नहीं पहुंच पाएगी। आप लोगों के अंग जो है खराब होने लग जाएंगे और आप सुस्त रहने लग जाएंगे, यानी कि धीरे धीरे डाउन होने लग जाएंगे, जिसे टाइप 1 डायबिटीज कहते हैं। और इंसान टाइप 1 डायबिटीज में जल्दी थक जाता है। इसके बाद आप लोगों को बाहर से इंजेक्शन दिए जाते हैं इंसुलिन के, ताकि आप लोगों का खाना जो है वो अंगों तक पहुंचाया जा सके और आप लोग ऊर्जावान रह सकें। इसके लिए विभिन्न प्रकार के इंजेक्शन जो है आप लोगों को दिए जाते हैं। जैसे पहला नंबर पर आता है Rapid-acting insulin. बाहर से दिया हुआ इंसुलिन 15 मिनट में काम करता है, ज्यादा से ज्यादा इसको 1 घंटा भी लग सकता है। यह इंजेक्शन आपको खाना खाने से पहले दिया जाता है। नंबर 2 पर जो इंजेक्शन दिया जाता है वो है Short-acting insulin. बाहर से दिया हुआ इंसुलिन 30 मिनट में काम करने लग जाता है, ज्यादा से ज्यादा 2 से 3 घंटे लग सकते हैं। यह इंजेक्शन आपको खाना खाने से पहले दिया जाता है। यह कम से कम 6 घंटे तक काम करता है। इंटरमीडिएट एक्टिंग इंसुलिन, बाहर से दिया हुआ इंसुलिन 2 से 4 घंटे में काम करने लगता है, ज्यादा से ज्यादा 4 से 12 घंटे लग सकते हैं इसको एक्टिवेट होने में। यह इंजेक्शन आपको खाना खाने से पहले दिया जाता है। यह कम से कम 12 से 18 घंटे तक काम करता है।
लॉन्ग एक्टिंग इंसुलिन, बाहर से दिया हुआ इंसुलिन कुछ घंटे में काम करने लगता है। यह इंजेक्शन आपको खाना खाने से पहले ही दिया जाता है, यानी खाना खाने से पहले इंजेक्शन दिया जाता है ताकि आप लोगों का खाना अंगों तक पहुंच सके और टाइप 1 डायबिटीज में आप लोगों की थकावट दूर की जा सके। लेकिन ये क्या सॉल्यूशन है? क्योंकि अगर बीटा सेल खराब हो चुकी तो बाहर से ही इंजेक्शन देना पड़ेगा, क्योंकि pancreas कभी भी इंसुलिन नहीं निकालेगा। अब बात करते हैं Beta Cells की। अब बात करते हैं बीटा कोशिकाओं की जो डैमेज हो जाती हैं और क्यों डैमेज हो जाती हैं। बीटा कोशिकाएं आपके इम्यून सिस्टम के अटैक करने से डैमेज होती हैं। जी हां, आपका इम्यून सिस्टम आपकी बीटा कोशिकाओं को डैमेज कर देता है, जिसकी वजह से आपका शरीर इंसुलिन हार्मोन नहीं निकाल पाता। अब बात करते हैं कि क्या डैमेज हुई कोशिकाएं दोबारा से बना सकते हैं, क्या डैमेज हुई Beta Cells दोबारा से बना सकते हैं। एक अध्ययन से पता चला है जो pancreas होता है उसमें क्या क्या होता है। बीटा कोशिका, और ये मियामी के अंदर हुआ है। बीटा, पहले आप लोगों को बता देते हैं कुछ बातें और। बीटा कोशिकाएं फिर से खराब नहीं हो इसके लिए, या हम लोग कहें कि जो आप लोगों का इम्यून सिस्टम है वो बीटा कोशिकाओं को नष्ट नहीं करे, उसको रोका जा सके, इसके लिए आप लोगों को एक दवाई दी जाती है, टेपिलेजबम जम्ब। अब बात करते हैं बीटा कोशिकाओं पर होने वाली रिसर्च पर। मियामी में होने वाली रिसर्च के अनुसार Beta Cells के साथ साथ एक नई सेल्स होती है जिसको Progenitor सेल्स कहा जाता है। इन कोशिकाओं से नई Beta Cells बनती हैं। तो यानी कि कहने का मतलब है यदि हम लोग Progenitor सेल्स को हेल्दी रख सकें तो वो दोबारा से Beta Cells बनाने लग जाती हैं, तो आप लोगों का जो pancreas है वो दोबारा से इंसुलिन जनरेट कर सकता है। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा इंसुलिन हार्मोन जो आप लोगों को पता चला। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोगों के लिए ऐसी इंफॉर्मेशन मैं लाता रहूंगा ताकि आप लोगों को मेडिकल साइंस में पूरा का पूरा नॉलेज मिल सके, आयुर्वेद के बारे में पूरा नॉलेज मिल सके। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।